बारत को दुनिया का सबसे बड़ा गर्तंत इसलिए कहा जाता है क्योंकि भारत का सबसे बड़ा लेकिस सबसे बड़ा अनुछेद बारा अनुछेद बारा अनुछेद बारा अनुसूशिया शामिल है। से कैलिगराफिस थे उन्होंने अपने दादा से कैलिगराफिस सीखी थी ये इसके पहले प्रधानमंतरी जवाहलना नहरू ने रायजादा को भारती सविधान लिखने की जिम्मेदारी सौपी थी जब उनसे महनताना पूछा गया तो उन्होंने कुछ भी लेने से इनकार कर भारत के सविधान को लिखने रायजादा को छे मैने लगे और इस दौरान 254 पैन की निब का इस्तमाल हुआ यह निब इग्लाइंड के मंगाई गई थी भारती सविधान को लिखने के लिए पूना से कागश मंगवाया गया था इटैलिक शैली में लिखे सविधान में रायजादा ने एक भी गलती नहीं की है भारती सविधान की लंबाई 22 इंच और चौड़ाई 16 इंच है भारती सविधान की लैदर वाइंडिंग की गई है इस पर सोने की कारीगरी भी की गई है भारती सविधान की मोलप्रती का वजन 3.75 किलो ग्राम है भारत का सविधान विश्व का सबसे बड़ा हातों से लिखा गया सविधान है कुल 2000 संसोधन के पाद सविधान का वास्थविक रूब सामने आया है सविधान की प्रस्तावना हम भारत के लोग से सुरू होती है सविधान में नागरिकों की मोलबूत अधिकार के अलावा मौले करतव्य को भी जखा गया है भारती का सविधान लिखने के लिए अमेरिका, ब्रेटन, आयरलेंड, अशेलिया, जर्मनी, फ्रांस और रोस से मदद ली गई थी सब्सक्राइब ले दो, कि अधिकार के लिए अधिकार का सविधार में, गया है सबी देशवासियों और नगरिवासियों को आज चोशिंच्र जला सम्हाँ रखता कि उवोसे, गरतन्य दिवैस सुब्य जम्निनिरी की हाथ दे सुखाना है झाल झाल